हेलो फ्रेंट्स मैं भावना अपनी चैनल दबीज गार्डन में आप सभी का सब्सक्राइब फ्रेंट्स जब हम गार्डनिंग करते हैं तो हमें इस बात का भहुत ख्याल रखने चाहिए जो हमारे गार्डन की मित्ती है इसमें पोशक तत्वों की कमी नहीं हो पोशक तत्वों की कमी के काराण ही हमारे प्लांट्स में अच्छी ग्रोथ नहीं हो पाती है उनके पत्तों से चमक हलक होने लगती है और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी अच्छे से नहीं हो पाती है और जब हम container planning करते हैं यानि कि pots में पौदे लगाते हैं इसमें तो मिट्टी बहुत limited होती है और plants को सारे nutrients जल्दी ही ले लेते हैं तो हमें बहुत जरूरी हो जाता है कि हम समय समय पर ऐसे पोशक्ततों की आपूर्थी अपने plants में करते ही रहें कुछ ऐसे ही घर में बने organic fertilizer है जो आपका ये काम आसान कर देते हैं और free में आप कई fertilizer अपने घर में बना सकते हैं तो मेरा आज का topic एक ऐसा ही fertilizer है जो आप अपने घर में आसानी से बना सकते हैं और ख्रीका और हमारे plants के लिए वह लाब दायक है बहुत ज्यादा खास करके flowering plants के लिए तो मैं बात करीं हूं केले की छिलकों की ये केले के छिलके जो आप डस्मिन में फैक देते हैं ये बहुत ही nutrient rich होते हैं और हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए बहुत ही लापतायक होते हैं इन केलों के छिलकों में पोटेश्यम बहुत अधिक मात्रा में होता है लगबग 42% के करीब और ये पोटेश्यम का सबसे अच्छा औरगेनिक सोर्स माना गया है केले के छिलके तो इसको बनाना कैसे है यह हम द की रख सकते हैं मैं तिन चार दिन ही लखती हुना कि एक अफ़ते रखने का थोड़ी लेखिए ल्खती है के के 3-4 दिन पेहले मैने कुछ ढ़्यें कुछ डाले थे पर के लेए छोनाऊतना है यह तृव तरल खार में तबदील हो चुक है और इसको ödरल थिन से के साथ ही अपने plants में खाद दे सकते हैं और छिल्कों को मिठी के अंदर दबा सकते हैं लेकिन आचकल मॉनसून है इसलिए में बेवल पानी ही दालती है क्योंकि छिल को में फंगस लगने का खत्रा रहता है तो अगर आप कमपोस्टिंग करते हैं तो इस छिल के आप उन में उसमें डाल सकते हैं इस तरह से आप छान लेंगे और इसका एक हिस्सा ले लेंगे आप किसी भी जग में और इसको पाने में इसको डायलूट करते ही है पोटिशम की यह पौध हमें व्हूरी हम्हें चाहिए काम करता है और यह भी स्लावरिंग अफ्रॉटिंग फिर्टा रफ बाविरो ant Dimuatsissa का बड्य जास। इसको समय समय पर यूज करती रहती हैं तो आप हफ़ते हफ़ते में डाल दीजिए से इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं हो इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए आपको और चीजों का भी यूज करते रहना चाहिए ऐसे नहीं कि सिर्फ यही डाले इसमे नाइट्रोजन कम होती है और प्लांट को नाइट्रोजन भी जरूरी होती है नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशम यह तीन जो न्यूट्रियंट्स हैं वो ज्यादा अमौंट में चाहिए होते हैं प्लांट्स को और यह जो बनाना पीर है वो हमारे प्लांट्स में पॉटेशम बहुत अधीक मात्रा में दे देता है तो यह मेरे विंका के प्लांट्स ओवर वाटरिंग के का थोड़े यलो हो गये हैं मौनसून में तो आज कल वाटरिंग का भी आप ध्यान रखिए तो फ्रेंट्स आप भी इस तरल खात को आसानी से अपने गहर में बनाई है प्लांट्स आप प्लांट्स आप प्लांट्स